आज हम बनाने जा रहे हैं लिट्टी चोखा जिसके लिए हमें चाहिए सत्तू हमने आटा में नमक मिला के पहले ही गूंद के रखा है दो घंटे पहले बॉइल किया हुआ आलू, बारी कटा हुआ प्याज, लाल मिर्च, अचार का मसाला, नमक स्वाद अनुसार, अजवाइन, काला जीरा, लाल मिर्च पाउडर, लहसुन का पेस्ट अचार का मसाला, अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे बना लेंगे, अब हम आटा ले लेंगे, लोई बना लेंगे, अब हम इसे सक्तू की फिलिंग करेंगे, इसे अच्छे से पैक कर लेंगे, किल y में आटो प्रास हम इसे अच्छे से अच्छे हम इसे से इस भादाट, विलिंग इसे अच्छे से अच्छे से लेंगे, बना बना लेंगे, अब हम इसे कढ़ाय में डालेंगे तेल अच्छे से गरम हो चुका है इसे धीमी आज में हम दीफ्राइ करेंगे जब तक फ्राइ होगा अच्छे से तब तक हम चुका रेडी कर लेते हैं सबसे पहले में पैन में तेल ले लेंगे तेल गरम होने देंगे अब हम उसमें लाल मिर्ज डालेंगे बारी कटा हुआ प्यास अब हम प्रेस कर चुके हैं अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे अब हम इसमें आलू एड करेंगे अब हम इसे निकाल लेंगे लिट्टी चोखा बिल्कुल रेडी है अगर आपको यह वीडियो पसंद रहे तो इसे लाइक करें और मेरी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें वकरेंगे